मूवी की स्टार्टिंग एक डायनासोर कपल से होती है, जिनके नाम होते हैं हेनरी और एडा, जो कि अपने बच्चों को अंडों से बाहर आते हुए खड़े देख रहे हैं। और तीनों बच्चे जब वो अंडे से बाहर आते हैं तो वो एकदम अलग होते हैं, जिनके नाम हैं Libby, Buck और Arlo. लेकिन Arlo अपने दोनों भाई बहनों से बिल्कुल डिफरेंट है। वो साइज़ में बहुत ही ज़्यादा छोटा है, Libby बहुत ही ज़्यादा छुपा रुस्तम है, वहीं Buck बहुत ही ज़्यादा शैतान है। तीनों को हेनरी अपना घर परिवार दिखाता है। इस तरह खुशी खुशी कुछ समय गुजरता है और बच्चे बड़े होते हैं। Libby और Buck अपने पेरेंट्स का खेती खेती में पूरा सपोर्ट करते हैं, लेकिन Arlo एक तो साइज़ में बहुत छोटा है, ऊपर से वो डरपोक भी है। इवन वो एक हेनरिटा चिकन से भी डर जाता है। हेनरी उसे हर बार समझाने की कोशिश करता है, लेकिन Arlo एक डरपोक डायनासोर है और उसे अपने साइज़ की वजह से भी किसी भी काम को करने में प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। हेनरी और ईडा खेती करके अपना परिवार का पालन पोषण करते हैं और विंटर सीजन के लिए वो खाना भी जमा करते हैं और उस जमा किए गए खाने के भंडार पर हेनरी ईडा अपने पैरों की छाप लगाते हैं। तभी उनके बच्चे कहने लगते हैं कि वो भी छाप लगाना चाहते हैं, लेकिन हेनरी उन्हें रोक देता है ये कहकर कि इसके लिए तुम खुद को पहले काबिल बनाओ, उसके लिए तुमको काबिल बनाना होगा कुछ बड़ा काम करके। एक दिन तुम तीनों भी अपनी अपनी छाप जरूर छोड़ोगे और उस दिन का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। अब उनके बच्चे अपने काम में लग जाते हैं। Buck पहले अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करके छाप लगाता है, मैदान को साफ करता है। Libby उसके बाद में खेत में काम करके अपनी छाप छोड़ती है, लेकिन Arlo ने ऐसा कोई भी काम नहीं किया जिससे वो छाप लगाता। इस बात को लेकर के Arlo बहुत ज़्यादा अफसोस करता है और वो खुद पर नाराज़ भी है। नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि उसका खुद का भाई Buck उसके उस डरपोक स्वभाव की वजह से वो उसका मजाक बनाता है। तभी वहाँ पर हेनरी, इडा और Libby आ जाते हैं और वो Buck पर गुस्सा करते हैं, उसे डांटते हैं। लेकिन Arlo कहता है कि एक ना एक दिन वो वहाँ पर छाप ज़रूर लगाएगा, एक दिन वो ज़रूर आएगा। तब रात को हेनरी Arlo के पास जाता है, वो उसे जगा करके अपने साथ लेकर जाता है। हेनरी उसका डर निकालना चाहता है। हेनरी Arlo से कहता है कि अगर तुम अपनी छाप छोड़ना चाहते हो तो तुम कल एक काम करना जो कि स्पेशल है। नेक्स्ट डे हेनरी देखता है कि उसका सर्दियों का जमा किया हुआ खाना कोई जानवर खा गया है। तब वो Arlo को उस जानवर को पकड़ के मारने का काम देता है। अगर Arlo उसे पकड़कर मार देगा तो वो हेनरी की छाप के बाजू में अपनी छाप लगा सकेगा। Arlo भी रेडी हो जाता है और अब दोनों मिलकर के उस जानवर के लिए जाल बिछाते हैं और अब Arlo उसका वेट करता है, जिसमें एक जंगली बच्चा आकर के फंसा देख Arlo उसे डर जाता है और Arlo उसे गुस्सा करता देख, चिल्लाता देख उसे फ्री कर देता है और उसे वहाँ से भगा देता है। तभी हेनरी वहाँ आता है और उस पर गुस्सा करते हुए कहता है, डर को हावी मत होने दो, वरना तुम नहीं बचोगे, तुम कैसे सर्वाइव करोगे। और उसे अपने साथ उसी समय जंगल लेकर के जाता है। Arlo उसे मना करता है क्योंकि मौसम बिगड़ रहा है और वो डरपोक भी है, लेकिन हेनरी कहता है उस बच्चे को हमें आज ही ख़त्म करना है। लेकिन Arlo आसमान में चमकने वाली बिजली से भी डरता है और उसका पैर स्लिप हो जाता है, वो गिर जाता है। ये देख हेनरी उसके पास आता है, उसे अफसोस है कि वो उसे यहाँ पर लेकर के आया, लेकिन वो उसका डर निकालना चाहता है और वो दोनों वापस घर लौटने लगते हैं। लेकिन उसी समय मौसम और ज़्यादा बिगड़ने लगता है, बाढ़ आती है और हेनरी और Arlo खुद को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हेनरी Arlo को तो बचा लेता है लेकिन खुद उसमें बह जाता है। और अब Arlo Ida के साथ मिलकर सर्दियों के लिए खाना इकट्ठा करता है, जहां उसे वही जंगली बच्चा मिलता है। उसे पकड़ते पकड़ते Arlo भी नदी में गिर करके बह जाता है और एक जगह पहुंचता है जहां वो बहुत ज़्यादा उदास है। तभी उसे वही जंगली बच्चा नज़र आता है और Arlo उसके पैरों के निशान का पीछा करते करते एक चोटी पर पहुंच जाता है, जहां उसे नदी नज़र आती है और उसे अपने फादर हेनरी की कही बात भी याद आती है कि अगर कभी भटक जाओ तो बस नदी ढूंढ लेना, घर का रास्ता अपने आप मिल जाएगा। और अब Arlo भी नदी के किनारे किनारे चलने लगता है, जहां रास्ते में उसे एक पेड़ पर एक फल नज़र आता है और वो भूखा भी है और वो उसे खाने के चक्कर में उस पेड़ पर चढ़ता है और एक पत्थर के नीचे दब जाता है और वो रात भर उसमें दबा ही रहता है। लेकिन जब वो सुबह सो करके उठता है तो उसे अपने पास उसी जंगली बच्चे के पैरों के निशान दिखाई देते हैं और वो समझ जाता है कि उसका पैर उसने निकाला है उस पत्थर के नीचे से मिट्टी खोदकर। अब Arlo अपने लिए एक शेल्टर बनाता है। उसका हाल बेहाल है भूख से। तब वो बच्चा एक लिजार्ड पकड़कर उसके लिए लाता है, लेकिन वो उसे देख के भी डर जाता है। बच्चा वापस उसके लिए एक और कीड़ा लाता है और उसे खाने का इशारा करता है उसके मुंडी तोड़कर, लेकिन Arlo नहीं खाता क्योंकि वो शाकाहारी है। और इस बार बच्चा वही फल लेकर के आता है जिसके चक्कर में Arlo एक पत्थर के नीचे दब गया था, जिसे Arlo खा लेता है, जो कि बेरीज थे, और Arlo उसे और लाने का बोलता है और बच्चा उसे अपने साथ उन बेरीज के पेड़ के पास लेकर के जाता है। बच्चा उसे खाने से रोकता है, वो उसे मना करता है, लेकिन वो उसे साइड में कर देता है क्योंकि वो भूखा है। तभी वहाँ पर एक स्नेक आता है। Arlo देख करके डर जाता है, लेकिन वो बच्चा उसे फाइट करता है और डरा के उसे वहाँ से भगा देता है। तभी वहाँ पर हम फॉरेस्ट वुडवश को देखते हैं जो कि पेट कलेक्टर है। वो Arlo से उसका नाम पूछता है। वो कहता है कि इस बच्चे का नाम क्या है, जिस पर Arlo कहता है मुझे नहीं पता। दोनों डिसाइड करते हैं कि ओके, जिसके नाम पर वो बच्चा रेस्पॉन्स सबसे पहले देगा, उसका वही नाम रखा जाएगा। और अब दोनों कई नाम लेते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि Arlo के स्पॉट बोलते ही वो उसके पास आ जाता है और अब दोनों के बीच में दोस्ती हो जाती है और अब दोनों पंजा पर्वत की तलाश पर निकलते हैं। रास्ते में दोनों बहुत ज़्यादा मस्ती करते हैं, लेकिन Arlo अभी भी डरपोक ही है। एक दिन रास्ते में Arlo Henry मीन्स अपने फादर की तरह स्पॉट को जुगनू की दुनिया दिखाता है और अब ये देख Arlo बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है। उसे अपनी फैमिली, अपने फादर की बहुत याद आती है और वो स्पॉट को अपनी फैमिली के बारे में बताता है, लेकिन स्पॉट को कुछ भी समझ नहीं आता, ऐसा Arlo को लगता है। तभी स्पॉट तीन लकड़ी लाता है और एक सर्कल बना करके उसके बीच में खड़ा करता है और उसमें से दो लकड़ियों को मिट्टी के ढेर में दबा देता है और एक को बचा लेता है, जो कि वो अपनी फैमिली का बता रहा था Arlo, Arlo को कि उसके पेरेंट्स भी इस दुनिया में नहीं हैं और दोनों बहुत ज़्यादा उदास हो जाते हैं और अपने अपने पेरेंट्स को मिस करते हैं। अगले दिन दोनों पंचा पर्वत की तलाश में निकलते हैं, लेकिन अचानक काले बादल घिर आते हैं, बिजली चमकने लगती है। ये देख Arlo को Henry की डेथ का याद आता है और उसके सामने वही मंजर फिर से आता है और वो डर के वहाँ से भागता हुआ एक पेड़ के नीचे छिप जाता है। और अब वो सुबह जब देखता है तो वो नदी से बिछड़ चुका है और वो बहुत ही ज़्यादा दुखी और परेशान है। तभी उसे आसमान में कुछ पक्षी उड़ते हुए नजर आते हैं और वो उन्हें आवाज़ लगा करके उनके पास जाता है और उनसे पंचा पर्वत का पता पूछता है, क्योंकि उसे अपने घर जाना है। उस पक्षी का नाम होता है थंडर क्लैप, जिसे देख स्पॉट छिप जाता है क्योंकि वो पक्षी खूंखार मांसाहारी शिकारी है। Arlo उसे घर तक पहुंचने का बोलता है, लेकिन थंडर कहता है तूफान के बाद भाई लोग बहुत ज़्यादा घायल हो गए होंगे, उनको भी तो देखना है, पहले वो वो करेगा उसके बाद वो उसका काम करेगा, जो कि अपने खाने की तलाश में है, जो कि तूफान में घायल जानवरों का वो शिकार करने के लिए निकले हैं। तभी वो स्पॉट का पूछते हैं और Arlo उनसे डरता है और वो उन्हें बता देता है। तब दोनों उनसे बच कर के भागते हुए तो डायनासोर के पास पहुंचते हैं, जिनके नाम होते हैं नैश और रामसे, जिन्हें देख Arlo डरता है और पीछे की तरफ लौटने लगता है। तभी वहाँ एक और बड़ा डायनासोर आता है, जो कि उन डायनासोर का फादर है, जिसका नाम होता है बुश। Arlo उनसे भी पंजा पर्वत का पता पूछता है, लेकिन वो कहते हैं कि वो पहले अपनी भैंस ढूंढेंगे जो कि बिछड़ गई हैं, जो कि उनको कोई चुरा करके ले गया है। तब तब स्पॉट उनकी भैंसों को ढूंढने में मदद करता है और तब डायनासोर Arlo को उन भैंसों के बीच रखे पत्थर पर चढ़कर चिल्लाने का बोलते हैं, क्योंकि वो लुटेरे वहीं कहीं छिपे हुए हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा डरपोक है और वो हिम्मत करता हुआ Arlo स्पॉट के साथ वहां जाता है, लेकिन उसके मुंह से आवाज़ ही नहीं निकलती। तब वो स्पॉट उसके पैर पर बाइट करता है और Arlo जोर से चिल्लाता है और तभी वो भैंस लुटेरे Arlo की आवाज़ सुनकर उन दोनों को घेर लेते हैं। तब तीनों डायनासोर भी वहां आते हैं और उन जानवरों से उनको बचाकर अपनी भैंसों को अपने साथ ले जाते हैं। और अब सब साथ में बैठे हैं तो डायनासोर Arlo से छोटू मिस स्पॉट को अपने पास रखने का बोलते हैं, लेकिन Arlo मना कर देता है। और अब वो तीनों डायनासोर अपने लंबे लंबे फेंकते हैं। तब बुच भी अपना एक किस्सा बताता है। उनकी बातें सुन Arlo कहता है, मेरे पापा भी आप लोगों की तरह बहादुर थे, वो भी आपकी तरह किसी से नहीं डरते थे। तभी बुच कहता है, नहीं पुत्र, डर सबको लगता है, ये तो प्रकृति के खिलाफ होगा। ऐसा हो सकता है क्या कि आपके गर्दन मगरमच्छ के मुंह में हो और आपको डर भी ना लगे? और कहता है कि हमेशा डर के साथ चलो और अपनी असली ताकत पहचानो। तभी स्नोफॉल होता देख Arlo इडा के पास जाने का बोलता है। नैश कहता है, फिक्र न कर, तू घर जरूर जाएगा, हम सुबह होते ही निकलेंगे, हमारा वादा है, हम तुम्हें तुम्हारे घर जरूर पहुंचाएंगे। और नेक्स्ट डे सब साथ में निकल पड़ते हैं पंचा पर्वत की ओर। और चलते चलते वो एक जगह पहुंचते हैं जहां Arlo को पंचा पर्वत और नदी नज़र आ जाती है और Arlo बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। और अब डायनासोर अपने रास्ते और Arlo स्पॉट के साथ अपने रास्ते, और दोनों खुशी खुशी में आवाज़ लगाते हैं। तो उनकी आवाज़ सुनकर कोई जंगली इंसान भी उन्हीं के जैसे आवाज़ लगाता है, जिसे देख स्पॉट उसकी तरफ जाने लगता है, लेकिन Arlo उसे रोक लेता है और अपने साथ ले जाता है। रास्ते में वापस उन्हें वही खूंखार पक्षी घेर लेते हैं, स्पॉट को अपने साथ ले जाते हैं और Arlo को पहाड़ से नीचे गिरा देते हैं। Arlo जो कि पेड़ों के जाल में फंसा हुआ है, तभी वहाँ पर एक डायनासोर आता है जिसे Arlo पापा कहकर के बुलाता है। लेकिन जब वो पैरों के निशान देखता है अपने और अपने फादर के, तो उसे अपने फादर के पैरों के निशान नहीं दिखते, तो वो समझ जाता है कि वो हेनरी नहीं, हेनरी की आत्मा है। और अब वो उसे स्पॉट को वापस ढूंढ कर बचाने का बोलता है, जो कि एक सपना था। अब Arlo स्पॉट को बचाने के लिए दौड़ता है, उसी की तरह उसे आवाज़ लगाता है। तभी उसकी नज़र उन पक्षियों पर जाती है जो कि स्पॉट को खाने के लिए आपस में लड़ रहे थे। Arlo जाकर के उनसे लड़ता है और आज पहली बार Arlo को गुस्सा आता है। तभी वहाँ तूफान के साथ बाढ़ आने लगती है और तब Arlo स्पॉट को बचाने के लिए पानी में कूद जाता है और बहुत ही मुश्किल से उस तूफान से उसे बचा करके बाहर ले आता है। और अब दोनों वापस चल पड़ते हैं, जहाँ रास्ते में वही जंगली इंसान उन्हें नजर आता है और स्पॉट उनकी तरफ दौड़ करके जाता है और वो जंगली इंसान भी उसकी तरफ आते हैं, जो कि स्पॉट की फैमिली थी। स्पॉट उन्हें देख करके बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। ये देख Arlo को भी अपनी फैमिली की याद आती है, लेकिन स्पॉट Arlo के साथ जाना चाहता है, पर स्पॉट उसे वापस उसकी फैमिली के पास रुकने का बोलता है और दोनों इमोशनल हो जाते हैं और Arlo अपनी फैमिली की तलाश में निकल जाता है और ढूंढते ढूंढते वो अपने घर अपनी माँ इडा और अपने भाई बहन Buck और Libby से मिलता है, जिन्हें देख करके वो बहुत खुश होता है और अब सब एक साथ में खुश हैं। और आज पहली बार वो अपने पैर की छाप बनाने वाला है, जिसे देख वो इमोशनल हो जाता है। उसे अपने फादर को भी वो बहुत ज़्यादा मिस करता है और वो अपने फादर की छाप के बाजू में अपने पैर की छाप बनाता है और अपने फादर का सपना पूरा करता है। और इस जगह मूवी ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, आप लोगों को मूवी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपके कीमती सुझाव हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हाँ, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.